ये है मेरी और उनतीस साल की एक शादीशुदा आदमी की कहानी। एक दिन खाली बैठे मैंने फेसबुक पर अनजाने में एक आदमी को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज दी, जो दिखने में बहुत ही हैंडसम था। उस आदमी ने उसी रात फेसबुक पर मेरी भेजी फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर ली। तुम्हें तो पता है कि तुम इस साड़ी में कितनी खूबसूरत लग रही हो, उसने मैसेज किया। Thank you, मुझे भी तुम्हारी डीपी अच्छी लगी। इसी तरह हमने बातें करना शुरू कर दिया। मुझे पता था कि वो उनतीस साल का एक शादीशुदा आदमी है जिसके दो बच्चे हैं। इन सब चीज़ों के बावजूद हमने अपनी बातें शुरू कर दी थी। इतना ही नहीं, हमने अपने नंबर भी एक दूसरे के साथ बदल लिए थे। देखते ही देखते हम एक दूसरे के इतने करीब आ गए थे और एक दूसरे के बेस्ट फ्रेंड बन गए थे। फेसबुक पर हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा वक्त बिताने लगे थे और सोशल मीडिया पर ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताने लगे थे। दूसरी ओर उस आदमी को लगने लगा था कि हमारे करीब आने में इतनी बातें करने की से वजह उनकी बीवी दूर हो रही है। वह अपने बच्चों के साथ दूसरे स्टेट में रहती थी। वह मुझसे बोलता था, अभी पता नहीं, मैं सारा दिन तुम्हारे बारे में ही सोचता रहता हूँ। मुझे अफसोस इस बात पर है। मैं नेचर के काफ़ी शर्मीली थी, पर काफ़ी अच्छे दोस्त भी थे, लेकिन मुहाफ़िज़ जैसा दोस्त होना काफ़ी स्पेशल था मेरे लिए। एक महीने की चैटिंग के बाद हमने स्काइपिंग करना भी शुरू कर दिया था। हम उस पर भी बातें कम से कम एक दूसरे से एक घंटे तक देखा करते थे एक दूसरे को और बातें भी किया करते थे। एक रात वह मेरे साथ वीडियो कॉल पर था। उसने बोला, ऐसे देखते देखते कहीं प्यार ना हो जाए। खैर, अब हम रोज़ ही इस वीडियो कॉल पर रहेंगे। हम इतने पास आ चुके थे कि अब हम एक रियल कपल की तरह ही बिहेव करने लगे थे। हम रोमांस करते, एक दूसरे को चिढ़ाते और थोड़ी लड़ाइयाँ भी करते। कहने का मतलब है कि सत्रह साल की लड़की को उनतालीस साल के आदमी से प्यार हो गया था। जिस तरह प्यार की कोई उम्र नहीं होती, उसी तरह हम दोनों को भी अपना रिश्ता बिल्कुल गलत नहीं लग रहा था। हमने कुछ गलत काम नहीं किया था। इसी दौरान उसकी बीवी और उसके बच्चे उससे मिलने आए, पर वह भी मुझसे बात किया करता था।
यहाँ तक कि वह अपनी बीवी के सामने भी मेरी कॉल उठा लेता था। उसी दौरान उसकी बीवी उस पर शक करने लगी, क्योंकि अब वह पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं रहा। एक रात की बात है, जब ये दोनों बेड पर संबंध बनाने के लिए गए, तभी इनके फ़ोन पर मैंने मैसेज और अपनी फ़ोटो भेजी। इनकी वाइफ ने उस फ़ोन को उठा लिया और उसे जैसे ही खोला, उसे मेरी फ़ोटो दिखी। उसकी वाइफ ने कोई रिएक्शन नहीं दिया, बस मुहाफिज़ को एक ज़ोरदार थप्पड़ मार दिया। तीन दिनों के बाद वह घर छोड़कर चली गई। मुझे उसकी वाइफ के लिए काफ़ी बुरा लग रहा था, इसीलिए मैंने कई दिनों तक उससे बातचीत नहीं की। उसकी वाइफ के जाने के बाद हम फिर से मिले और हमने लॉन्ग ड्राइव पर जाने का प्लान बनाया। उसी शाम उसने मुझे प्रपोज़ किया, मुझे सिर्फ तुम ही चाहिए और कुछ नहीं। अपनी जवानी में काफ़ी सारी लड़कियों से मिला, पर तुम ही एक ऐसी लड़की हो जिसे मेरा दिल चुराया है। वहाँ कुछ देर के लिए शांति छा गई। फिर उसने मुझे I love you बोला। उसकी आँखों में आंसू थे। हम एक दूसरे को किस करना चाहते थे, गले लगना चाहते थे। दूसरे दिन मुझे एक मैसेज मिला जिसमें लिखा था, hey darling, I love you, लेकिन मेरा परिवार भी है, मेरी कुछ ड्यूटीज़ भी हैं। यह मेरा तुमको आखिरी मैसेज है, मुझे प्लीज़ कॉल या टेक्स्ट मत करना, मैं तुम्हें ब्लॉक कर रहा हूँ। मुझे ऐसा लगा कि मानो शादी के बाद मैं विधवा हो गई। मैं पूरी तरह टूट चुकी थी, काफ़ी परेशान थी। तीन महीने बीत जाने के बाद मैं एक लड़के के साथ रिलेशनशिप में आई। एक दिन मेरे पास किसी दूसरे नंबर से मुहाफिज़ का मैसेज आया, Bani is that you, please मेरे लाइफ में दोबारा वापस आ जाओ, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। मैं समझ गई कि यह उसी का नंबर है और फूट फूट कर रोने लगी। एक घंटे की चैटिंग के बाद मेरा दिल फिर से पिघलने लगा। मेरे बॉयफ्रेंड को इन सब चीज़ों के बारे में कुछ भी पता नहीं था। मैंने उससे सब कुछ छुपा के रखा था। मैंने उस पूरी रात केवल मुहाफिज़ से बातें करने के लिए बिता दी। एक दिन मुहाफिज़ ने मुझे अपने घर पर लंच के लिए बुलाया। मैंने हाँ कर दी और चली गई। घर जाकर मैंने देखा कि वहाँ कोई नहीं था, घर खाली था, वहाँ सिर्फ मुहाफिज़ ही था। उसने मुझे अंदर बुलाकर फ्रेश होने के लिए कहा। उसके बाद हमने ढेर सारी बातें की और खाने की टेबल सजाई। मेरे लिए यह सब नया था। मैं केवल इधर उधर देख रही थी। तभी अचानक से जैसे पीछे ही मुड़ी, उसके होंठ मेरे होंठ पर थे। हम एक दूसरे को किस करने लगे। मैं भूल गई कि वह कौन है और हमारी उम्र कितनी है। वह पहला टाइम था जब मैं किसी के साथ रिलेशन बना रही थी।
वो ये भी जाने कि हमें, हमने प्रोटेक्शन नहीं ली थी। तभी मुझे एक दर्द का एहसास हुआ और मैंने अपनी वर्जिनिटी उसे दे दी, जिसे मैं बेहद प्यार करती थी। मैं उसी दर्द भरी हालत में घर वापस आ गई। दूसरे दिन मुझे काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा था। अब मुझे पूरी तरह से एहसास हो गया था कि वह मुझे कभी नहीं छोड़ेगा। अब मैं प्यार पाने के लिए इतना ज़्यादा एक्साइटेड नहीं थी। वर्जिनिटी खोने के बाद मैं सोच में काफ़ी बदल चुकी थी। मैं एक औरत बन चुकी थी। उस दिन मुझे पता लगा कि प्यार का असली मायना क्या होता है। एक दिन मैंने अपनी फीलिंग्स के बारे में मुहाफ़िज़ को बताया और बोला कि मुझे हमेशा के लिए छोड़ दे। उसने कहा कि कोशिश करेगा। धीरे धीरे मुहाफ़िज़ का नाम मेरी ज़िंदगी से मिटता चला गया। मैंने उसका नंबर डिलीट कर दिया और उसने भी मुझे ब्लॉक कर दिया। मैंने फिर कभी उसे ट्रेस करने की ज़रूरत नहीं समझी, लेकिन उसकी यादें आज भी मुझे डराती हैं। मैं खुश थी। मैं इस अजीब से लगने वाले रिश्ते से बाहर आ गई थी, लेकिन आज भी वह आदमी मेरे लिए पहला प्यार ही रहेगा। मैं भगवान से दुआ करती हूँ कि मुझे जब भी कोई दे तो वो एकदम मुहाफ़िज़ जैसा ही हो। दोस्तों, अगर ये स्टोरी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ मुझे लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.